नमस्कार बच्चों, दिल्ली में स्कूल रीओपनिंग के रिगार्डिंग आपके काफ़ी सारे कमेंट्स मिल रहे हैं, काफ़ी सारे आपके डाउट्स हैं, काफ़ी सारे आपके क्वेश्चंस हैं, तो वो सभी हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। जो भी मेरे पास अपडेट्स है वो अपडेट्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे बड़ा जो क्वेश्चन आपकी तरफ से आ रहा है कि सर दिल्ली में स्कूल कब से रीओपन होने वाले हैं, जो पोल्यूशन के कारण अब बंद कर दिए गए। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो टेंथ क्लास के उनकी तरफ से क्वेश्चन आ रहा है कि सर मंडे से क्या हमें स्कूल जाना है क्योंकि हमारे एग्जाम ओवर हो जाएंगे। कुछ स्टूडेंट्स हैं उनका क्वेश्चन आ रहा है कि सर ओमिक्रॉन आ रहा है, क्या सिचुएशन है, क्या लगता है स्कूल खुलेंगे, अगर रीओपन होते हैं तो कब तक ये चलेगा। तो हम सभी अपडेट्स के ऊपर बात करेंगे और बात करेंगे कि गवर्नमेंट का क्या मूड लग रहा है, कि गवर्नमेंट क्या चाहती है, स्कूल रीओपन करेगी, रिस्क लेगी या फिर नहीं लेगी। पहली चीज़ मैं बता दूं, जो पोल्यूशन के कारण स्कूल बंद हुए हैं इस बार, ये सुप्रीम कोर्ट के इंस्ट्रक्शंस के ऊपर बंद हुए हैं, उनके ऑर्डर के ऊपर बंद हुए हैं, क्योंकि उनकी तरफ से फटकार लगाई गई थी कि जब सिचुएशन इतनी ज़्यादा क्रिटिकल है तो स्कूल कैसे आप रीओपन कर सकते हो। ओके, तो इसलिए स्कूलों को जो बंद किया गया है वो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अकॉर्डिंग बंद कर किया गया है, तो हल्के में नहीं लिया जा सकता इस चीज़ को। बिल्कुल जब सिचुएशन नॉर्मल होगी तभी स्कूलों को रीओपन किया जा सकता है, अगर हम सिर्फ पॉल्यूशन की बात करें तो। अभी की जो आज की आ, कल की मैं बता रहा हूँ, अभी की आज की तो अपडेट नहीं है, कल की जो अपडेट थी एयर क्वालिटी इंडेक्स की, वो अभी भी क्रिटिकल है, खतरनाक लेवल के ऊपर है। आनंद विहार अगर बस स्टैंड की बात की जाए, आईएसबीटी की बात की जाए या महाराणा प्रताप आईएसबीटी की बात की जाए, तो यहाँ के मैंने ऑनलाइन चेक किए थे तो अभी भी क्रिटिकल लेवल के ऊपर है, यानी कि पॉल्यूशन में अभी भी इंप्रूवमेंट नहीं है। हाँ, आउटर एरिया में थोड़ी सी इंप्रूवमेंट दिखाई दी है, जो थोड़ा सा मौसम चेंज हुआ है, ठीक। यानी कि पहली चीज़ सिचुएशन अभी भी क्रिटिकल है, कब तक रहेगी जो वेदर फोरकास्टिंग की रिपोर्ट आप गूगल करके देख सकते हो, उस पर अगर आप सर्च करोगे तो नेक्स्ट फाइव डेज़ की जो रिपोर्ट आपको मिल जाएगी। तो उसमें भी ये कहा गया कि नेक्स्ट फाइव डेज़ में सिचुएशन एज it is बनी रहेगी, क्योंकि हवा की मूवमेंट नहीं दिखाई दे रही है। ओके, जब तक ये मूवमेंट नहीं होगी तब तक वो पॉल्यूशन यहीं का यहीं जमा रहेगा, उसमें मूवमेंट भी नहीं होनी है। तो यानी पॉल्यूशन के कारण अभी तक तो ये सिचुएशन लग रहा है कि फिफ्टीन से पहले कोई चांसेस नहीं है। दूसरा ये कि इस बार अगर एक या दो दिन इम्प्रूव हो जाता है उसके बाद ही डिसीजन लिया जाएगा, यानी कि थोड़ा सा इंप्रूव हुआ और उसके बाद गवर्नमेंट डिसीजन ले लेगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट है उनकी तरफ से ऑलरेडी काफ़ी कुछ सुनने को मिला कि आप ऐसे रिस्क नहीं ले सकते। ओके, तो इसके रिगार्डिंग अभी की जो अपडेट आ रही है, अपडेट्स के रिगार्डिंग ये है कि एक बार फिर से इस चीज़ को वो वीकली रिव्यू करेंगे, जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है वो रिव्यू करेंगे, जो मिनिस्ट्री है इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री वो रिव्यू करेंगे कि क्या सिचुएशन है। तो अभी की अपडेट ये आ रही है कि सिक्सटीन को रिव्यू किया जाएगा इस सिचुएशन को, सिक्सटी को सिक्सटीन को एक मीटिंग होने वाली है और उसमें देखा जाएगा कि सिचुएशन कैसी है, यानी उससे पहले कोई चांसेस नहीं है। दूसरा जो आपका क्वेश्चन आ रहा है टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स की तरफ से कि सर हमारे लिए क्या, हमारे एग्जाम ओवर हो रहे हैं तो क्या उसके बाद मंडे से हमें स्कूल जाना है?
तो उसके रिगार्डिंग अगर बात की जाए तो मंडे से स्कूल जाना है नहीं जाना है, जब स्कूल ही रीओपन नहीं है, क्योंकि अभी जो आप एग्जाम देने जा रहे हो, जैसे नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स आ रहे हैं, सिर्फ एग्जाम के लिए आप स्कूल जा पा रहे हो, तो स्कूल क्लोज है, it means that Monday से आपको स्कूल नहीं जाना है। जब स्कूल रीओपन होंगे तभी से आपकी क्लासेस चलेगी और दोबारा से आपको शेड्यूल दिया जाएगा, क्योंकि दोबारा से सिचुएशन को देखा जाएगा। ओके, अब हम तीसरे आपके क्वेश्चन की तरफ आ रहे हैं। तीसरा क्वेश्चन है ओमिक्रॉन को लेकर के, कोविड को लेकर के, कि कोविड फिर से लौट रहा है, कितना सीरियस है ये सिचुएशन, कितना खतरनाक है। तो उसके रिगार्डिंग अभी ऐसा कुछ नहीं लग रहा कि गवर्नमेंट कोई सीरियस स्टेप्स लेने वाली है, क्योंकि केसेस है वो गिनती क्या आए हैं। ओके, और उसको रिगार्डिंग भी अभी तक आ, सही तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता कि वो कितना सीरियस है, क्योंकि अलग अलग तरीके से वो दावे किए जा रहे हैं कि कहीं तो ये कहा जा रहा है कि नहीं it's normal है, इसमें सिम्टम्स भी आपको नहीं दिखाई जाए दिखाई देंगे, और कुछ केसेस में कहा जा रहा है कि नहीं ये सीवियर होगा, काफ़ी ज़्यादा डेंजरस हो सकता है। तो अभी तो ये लग रहा है कि अभी जो आपके दोबारा से स्कूल रीओपन होंगे तो एक बार नाइन्थ से ट्वेल्थ के लिए रीओपन किया जाएंगे और उसके बाद सिचुएशन को देखा जाएगा, यानी कि जल्दबाजी में भी डिसीजन नहीं लिया जाएगा। तो उसमें आपके लिए अभी की जो अपडेट है कि ओमिक्रॉन को लेकर के गवर्नमेंट की तरफ से स्कूलों के ऊपर अभी फ़िलहाल कोई असर पड़ता दिखाई नहीं दे रहा। अगर केसेस बढ़ते हैं तब देखा जाएगा, और तब कब देखा जाएगा, जब विंटर ब्रेक के बाद, क्योंकि अभी तो कुछ ही डेज रह गए हैं, उसके बाद आपका विंटर ब्रेक हो जाएगा और विंटर ब्रेक के बाद की सिचुएशन है वो तब देखा जाएगा कि स्कूलों को क्लोज किया जाता है या नहीं किया जाता। जैसे अगर आप यूट्यूब पे देखोगे तो काफ़ी जगह पे वो फेक न्यूज़ है कि फैब तक स्कूलों को बंद कर दिया गया या ऐसा कर दिया गया, अभी तक कहीं पर इंडिया में कोई ऐसी सिचुएशन नहीं आई है। ठीक, उसके बाद यहाँ पे बात आएगी आपकी वर्कशीट की कि सर हमारी स्टडी कैसे कंटिन्यू रहेगी फिर। तो आपकी वर्कशीट जो फर्स्ट टू एट्थ क्लास है उनकी वर्कशीट एज पर शेड्यूल जो से पहले चलती थी वो चलती रही है और चलती रहेगी, फैब एंड तक चलती रहेगी। जहाँ तक नाइन टेंथ की बात है तो एक ब्रेक लग गया, छोटा सा ब्रेक लगा आपके एग्जाम के कारण, तो उसके तुरंत बाद यानी कि नेक्स्ट जो मंडे आ रहा है फिफ्टीन जो थर्टीन के बाद जो आपका मंडे आ रहा है, तो उससे आपकी वर्कशीट दोबारा से रिज्यूम हो जाएगी। ओके, यानी कि दोबारा से आपको वर्कशीट मिलेगी और आपकी ऑनलाइन स्टडी वो चलती रहेगी। स्कूल रीओपन होते हैं, दैट्स ग्रेट. आप स्कूल में आपके टीचर्स अगर आपको अलाउ करते हैं कि आप वर्कशीट मत कीजिए, दैट्स ओके, अदरवाइज आपको वर्कशीट भी करनी है और आपको स्कूल भी आना है जब भी आपके स्कूल रीओपन होंगे। ओके, उसके बाद ये कि पेरेंट्स या गवर्नमेंट की तरफ से क्या मूड लग रहा है, क्या वो इस मोड में? तो गवर्नमेंट बिल्कुल मोड में है, क्योंकि गवर्नमेंट को लग रहा है कि अभी तक जो स्टूडेंट्स थे वो काफ़ी सफ़र करना पड़ा और एजुकेशन यानी कुछ आप भी देख रहे होंगे, जैसे टेंथ के एग्जाम हुए तो आपने जज किया होगा, खुद को ऑब्जर्व किया होगा, ये अलग बात है कि आप मानोगे नहीं, खुद को ऑब्जर्व किया होगा, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स थे बहुत अच्छा स्कोर कर रहे थे, लेकिन इस पीरियड में वो चाहे वो सोशल मीडिया के कारण या इतना ज़्यादा बिजी हो गए कि खुद को भी नहीं पता चला कब उनका लेवल इतना ख़राब हो गया कि वो मैथ्स में या साइंस में पास होने के लिए भी उनको प्रॉब्लम आ रही है। तो वो लेवल अभी आपको तो जज कर पाए हो ना, नाइन्थ के बच्चे या बाकी क्लासेस के खुद को जज भी नहीं कर पा रहे।
तो गवर्नमेंट है, दूसरा पेरेंट्स की तरफ से भी प्रेशर बनाया जा रहा है कि नहीं स्कूलों को रीओपन कर दिया जाए। तो मैं कुछ ट्वीट्स दिखा रहा हूँ, जैसे ये पेरेंट्स की तरफ से है कि स्कूल रीओपन कर दिए गए थे कब से, 21 मंथ्स के बाद, और उसके बाद पुअर एयर क्वालिटी इंडेक्स है उसके कारण इनको बंद करना पड़ा। तो स्कूल प्राइवेट स्कूल से स्पेशली उनके पास जैसे एन नाइन्टी फाइव मास्क है या बाकी सारी फैसिलिटीज़ वो देने को तैयार है, तो उसके लिए ये रिक्वेस्ट की गई कि स्कूलों को रीओपन कर दिया जाए। ओके, तो पेरेंट्स की तरफ से बहुत सारे ट्वीट्स हैं, तो मैं कुछ ट्वीट्स आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। यहाँ पे एक और ट्वीट्स है, ट्वीट है, ये दिल्ली एनसीआर का है, तो यहाँ पर भी इसी टाइप से रिक्वेस्ट की गई है। दिल्ली एनसीआर का है, गुड़गांव का है, तो वहाँ पर भी दोबारा से जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं या जो हरियाणा के डिप्टी सीएम हैं उनको यहाँ पर टैग किया गया, तो वहाँ पर भी और पीएमओ को भी कि स्कूलों को दोबारा से रीओपन कर दिया जाए। तो पेरेंट्स की तरफ से प्रेशर बनाया जा रहा है। तीसरा, एयर क्वालिटी इंडेक्स को अगर देखा जाए तो ये मैं आपको शेयर कर रहा हूँ एयर क्वालिटी इंडेक्स की क्या सिचुएशन थी ट्यूसडे की। तो ये देखिए, ये आनंद विहार का है, आईएसबीटी का, दिल्ली का, और ये 414 एयर क्वालिटी इंडेक्स है और ये अभी भी क्रिटिकल लेवल के ऊपर है। ओके, तो यहाँ पर अगर एयर क्वालिटी इंडेक्स के अकॉर्डिंग देखें या सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स के अकॉर्डिंग देखें तो अभी कोई चांसेस नहीं लग रहे हैं। लेकिन आपको जैसे ही जैसे एट्थ तक इस जो स्टूडेंट से अपना पूरा जोर लगाइए, अपनी स्टडी जैसे आप करें ऑनलाइन उसको आप कंटिन्यू रखिए। और नाइन्थ टेंथ या इलेवन ट्वेल्थ की बात की जाए तो जैसे ही आपके एग्जाम ओवर होते हैं तो आप मोड अपना चेंज कीजिए, अपनी स्टडी में दोबारा से लग जाइए। स्कूल रीओपन होंगे तब होंगे, लेकिन ऑनलाइन आपकी क्लासेस है, स्टडी है, उसको आपको कंटिन्यू रखना है। ओके, और आपकी जो परफॉर्मेंस मोस्टली जो स्टूडेंट्स है 90% की परफॉर्मेंस है वो डाउन गई है इस पीरियड में, क्योंकि इतना ज़्यादा वो सीरियसली उन्होंने नहीं लिया था या मेंटली तौर पे वो प्रिपेयर नहीं थे Term 1 के लिए। तो आपको अपनी परसेंटेज को ऊपर लेके आना है तो आपको अपना 100% देना होगा, और 100% देने के लिए आपके पास 60 डेज़ का टाइम है, क्योंकि उसके बाद आपके एग्जाम दोबारा से शुरू हो जाएंगे, प्री बोर्ड होने, वही आपके Periodic Test भी होने, तो उन चीज़ों के लिए आपके पास टाइम है। तो स्कूल रीओपन होंगे, जैसे ही कोई अपडेट आएगी आपके पास ऑफिशियल अपडेट शेयर कर दी जाएगी। इसके लिए आप हमारा टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर भी जैसे हमें pdf मिलती है तो pdf वहां पे शेयर की जाती है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.